Hello friends, welcome to Awesome Blossom gardening channel. तो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर हैंगिंग बास्केट रखी हुई है। तो मैं आज मार्च अप्रैल में लगाई जाने वाली हैंगिंग बास्केट बताऊंगी और उनको हम कटिंग से लगा सकते हैं इस मंथ में, जो पूरे समर में भी बहुत अच्छे से ग्रो करती हैं। तो अभी आप लगा लेंगे तो सात से आठ दिन में ये ग्रो हो जाती हैं। बहुत सुपर फास्ट तरीके से ये तैयार होती हैं आपके हैंगिंग बास्केट और बहुत हार्डी भी हैं ये। और इनकी सॉइल भी बताऊंगी कि आप इनकी सॉइल कैसे बनाएं। तो मैं सबसे पहले आपको इनकी सॉइल बताऊंगी कि कैसे बनाएं, जो कि लाइट वेट रहेगी। तो जैसे कि आप जानते हैं कि हैंगिंग बास्केट को हमेशा टांगना पड़ता है, तो टांगने के लिए उस प्लांटर को हमको बिल्कुल हल्के पोरस मिट्टी में बनाना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं सबसे हल्की सॉइल बताऊंगी आपको। जब हम किसी पॉट को भरते हैं तो जैसे कि ये मेरा हैंगिंग प्लांटर का एक पॉट है पुराना, इस समय पे आप जानते ही होंगे स्प्रिंग सीजन में इतना सारा ये वेस्ट अपना निकलता ही रहता है, पत्तियां ये। तो इसको आप इसमें सबसे पहले इसको भर लीजिए ताकि ये लाइट वेट हो जाए, या नीचे इसमें एक खाद भी बन जाएगी और अपना पॉट भी हल्का रहेगा और सॉइल भी सेव होगी, इससे कम सॉइल लगेगी और ये कुछ दिन बाद में डीकम्पोस्ट हो जाएगा इसमें, और इससे एक अच्छी न्यूट्रिशन भरी खाद भी बनती रहेगी नीचे, जो इनको फर्टिलाइज़ करती रहेगी इन प्लांटों को, क्योंकि ये पत्तियों की खाद है तो ये बहुत बेनिफिशियल है ये हैंगिंग प्लांटर के लिए। और उसके बाद में फ्रेंड सबसे पहले हम सॉइल लेंगे। ये एक पार्ट सॉइल, एक पार्ट ये वर्मी कंपोस्ट, आप चाहें तो गोबर की खाद भी ले सकते हैं, और एक पार्ट आप इसमें कोकोपीट भी मिला लीजिए, चाहे तो आप इसमें थोड़ी सी रेत भी मिला सकते हैं। तीन पार्ट एक से हैं, तीनों को ही एक साथ मिला लूँगी। कोकोपीट सॉइल को मॉइस्ट रखता है और लाइट वेट भी बनाता है। तो तीनों चीज़ों को मैंने मिला लिया है। अब इसके बाद में आप भर दीजिए इसको। अब सबसे पहले इस सॉइल को आप मॉइस्ट कर लीजिए, पानी डाल के इसको गीला कर लीजिए, फिर इसमें आप कटिंग लगाएंगे तो बहुत अच्छे से लग जाएगी उसमें कटिंग। तो ये पहली कटिंग है सिंगोनियम की। तो ये बहुत हार्डी प्लांट है। ये देखिए इसमें भी मेरे कटिंग से लगे हुए हैं। और सिंगोनियम की कोई भी वैरायटी आप लगाएंगे इस समय पर हैंगिंग बास्केट में तो वो लग जाएगी। ये देखिए यहाँ पे एक ब्रांच टूट भी गई थी पानी डालते समय। देखिए इसमें कितने सारे नोड बने हुए हैं और जहाँ से मैंने तोड़ा है तो वहाँ से दो तो बन ही जाएंगे। तो कुछ पत्तियाँ इसकी रिमूव कर दीजिए ऊपर से, और बस जितने सारे नोड हैं इसमें हम रख देंगे, इस तरीके से दबा देंगे। कुछ दिन बाद में इसमें से बहुत जल्दी ये कटिंग लग जाती है सिंगोनियम की। नेक्स्ट है ये पर्पल हार्ट का प्लांट। तो इसकी भी कटिंग बहुत अच्छे से, बहुत सुपर फास्ट तरीके से ग्रो करती है। सात से दस दिन में ये ग्रो कर जाती है और किसी भी सॉइल में लग जाती है ये। बस इसकी सॉइल सॉगी नहीं होनी चाहिए।
तो बहुत अच्छे से ये ग्रो करती है और इसका हैंगिंग बास्केट बहुत ही सुंदर लगता है, किसी भी मौसम में ये लग जाती है। नेक्स्ट है ये वॉर्निंग जू का हैंगिंग प्लांटर, इसकी भी कटिंग बहुत अच्छे से ग्रो करती है और छोटी से छोटी इसकी कटिंग लग जाती है। वहाँ से छोटी सी आप ब्रांच ले लीजिए, दो तीन पत्तियाँ आप इनकी निकाल दीजिए नीचे से और इसके ये एक दो नोड होते हैं वो सॉइल में चले जाने चाहिए बस। तो वो जो दब जाते हैं उसके बाद में वहीं से इसकी रूट बननी स्टार्ट हो जाती है और नया पौधा तैयार हो जाता है। तो इसकी भी हैंगिंग बास्केट देखिए कितनी अच्छी लगती है जब जो ट्रेल करते हैं ये इसके ब्रांचेस तो बहुत सुंदर लगती हैं हैंगिंग बास्केट में, तो इसको भी आप लगा सकते हैं। ये बहुत हार्डी प्लांट है। नेक्स्ट है ये बेबी टीयर्स का प्लांट, तो इसकी भी कटिंग बहुत अच्छे से ग्रो करती है। इसकी छोटी से छोटी कटिंग लग जाती है इस समय पर और कटिंग लगाने के बाद में आप कुछ दिन के लिए शेड में रख दीजिए और फिर उसके बाद में आप ग्रीन नेट के नीचे आप रख सकते हैं। बहुत जल्दी ग्रो करती है। नेक्स्ट है टेंगल हार्ट का हैंगिंग बास्केट, इसकी भी कटिंग बहुत जल्दी ग्रो कर जाती है और छोटी-छोटी इसकी कटिंग लग जाती है। ये भी मैंने एक महीने पहले इसको लगाया था, तो देखिए पूरी ही बास्केट इसने कवर कर लिया और ये बास्केट को पूरा भर देती है कुछ दिन बाद में ही। तो इसकी भी लगाइए आप कटिंग। ये सक्यूलेंट वैरायटी का प्लांट है तो इसको कम पानी दीजिए आप। नेक्स्ट है ये बॉलविन जीव का हैंगिंग प्लांटर, तो देखिए इसका मैंने दूसरा भी इसी से ही कट करके ये हैंगिंग प्लांटर रेडी किया है। तो ये भी बहुत अच्छे से ग्रो करता है और बहुत हार्डी प्लांट है। इसकी तो बहुत सारी अनगिनत मेरे पास में पॉट में मैं डाल देती हूँ या गिर जाती हैं तो ही इसकी प्लांट रेडी हो जाते हैं। तो ये बहुत हार्डी प्लांट है। नेक्स्ट है ये स्पाइडर प्लांट का प्लांट, तो ये सुपर हार्डी प्लांट है फ्रेंड। इसको भी हम हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। देखिए ये मैंने हैंगिंग बास्केट में लगा रखा है, तो इसमें रनर्स निकलते हैं। इस तरीके से आप नए नए प्लांट उनके बना सकते हैं। मैंने इसी प्लांटर में से बहुत सारे रनर्स निकाल कर लगा दिए हैं और उसके हैंगिंग प्लांटर भी बहुत अच्छे लगते हैं। ये सुपर हार्डी प्लांट है। नेक्स्ट है ये नियॉन पोथोस का हैंगिंग प्लांटर, तो इसको भी मैंने अभी कुछ दिन पहले ही लगाया है। तो बहुत सुंदर कलर ऐड करता है आपके गार्डन में। ये हार्डी प्लांट भी हैं, ये पोथोस की वैरायटी है, इसको भी लगाइए आप। नेक्स्ट है ये पीलिया डिप्रेसा का हैंगिंग प्लांटर, तो बहुत सुंदर प्लांट है, कटिंग आसानी से ग्रो होती है और बहुत हार्डी है, तो ख़राब भी नहीं होती है इसकी कटिंग। तो ये मैं वही कटिंग आपको सारी बता रही हूँ जिनकी कटिंग हार्डी होती है और बहुत आसानी से लग जाती हैं। तो देखिए ये पीलिया डिप्रेसा का हैंगिंग प्लांटर और ट्रेल करता हुआ बहुत सुंदर लगता है। नेक्स्ट है ये जेड प्लांट, तो इसकी भी हैंगिंग बास्केट बहुत सुंदर लगती है और इसकी कटिंग फ्रेंड बहुत हार्डी होती है। तो इसको छोटी सी छोटी आप कटिंग इसकी सॉइल में दबा देंगे तो ये बहुत अच्छे से जल्दी ग्रो कर जाएगी। जैसे मैंने सॉइल बताई थी उसमें आप थोड़ा सा रिवर सैंड और मिला लीजिएगा। नेक्स्ट है ये रोइयो बोट लिली का प्लांट, तो इसकी भी हैंगिंग बास्केट बहुत सुंदर लगती है। तो इसकी ब्रांचेस साइड से आप तोड़ के लगा सकते हैं, कोई भी एक ब्रांच निकाल लीजिए, जैसे कि यहाँ पर है तो एक आप ये स्टिक निकाल लेंगे तो उसको आप सॉइल में दबा दीजिए और वहीं से और प्लांट रेडी हो जाएँगे। ये बहुत हार्डी प्लांट है तो इसका भी आप हैंगिंग बास्केट रेडी कर सकते हैं। नेक्स्ट है ये स्विस चीज़ का हैंगिंग प्लांटर। इसका भी हैंगिंग प्लांटर फास्ट ग्रो हो जाता है और बहुत हार्डी प्लांट है ये भी फ्रेंड। इसको बस आप शेड में रखिए, इसको बिल्कुल शेड के नीचे ही रखिएगा आप इसको। इस पर इस समय की समर की सनलाइट नहीं जानी चाहिए। इस हैंगिंग बास्केट को आप इंडोर भी रख सकते हैं। नेक्स्ट है ये मार्बल क्वीन पोथोस का हैंगिंग प्लांटर। तो ये भी बहुत फास्ट ग्रो करता है। इसकी भी हैंगिंग बास्केट इस समय पर तैयार की जा सकती हैं। मार्च अप्रैल में बहुत तादाद में आपको ये नर्सरी में मिल जाएँगे क्योंकि ये इंडोर हैंगिंग बास्केट है। आप किसी भी बालकनी में टांग सकते हैं इनको। नेक्स्ट है ये फ्लोडेंड्रॉन ब्राज़ील का हैंगिंग बास्केट। तो इसकी भी हैंगिंग बास्केट देखिए आप, बहुत सुंदर लगती है जब ये ट्रेल करते हैं। ये भी बहुत हार्डी प्लांट है, ये भी सुपर फास्ट ग्रो करती है हैंगिंग बास्केट इसकी। दो तीन इसकी हैंगिंग बास्केट है मेरे पास में और आप इसको बालकनी में भी टांग सकते हैं। नेक्स्ट है ये मनी प्लांट का हैंगिंग प्लांटर। ये भी बहुत हार्डी प्लांट है फ्रेंड। मनी प्लांट की कोई भी वैरायटी आप इस समय पर लगाएँगे तो ये हैंगिंग बास्केट में बहुत जल्दी ग्रो करते हैं, इनकी फास्ट ग्रो होती है इस समय पर। नेक्स्ट है टर्टल वाइन का प्लांट। तो देखिए मैं आपको ये दिखाना चाह रही हूँ कि देखिए अगर पॉट में गिर जाती है ये छोटी से छोटी कटिंग इसकी तो बहुत जल्दी ग्रो करती है। मेरे कई पॉट में ये गिर चुकी हैं तो वो वहीं से रन करना चालू कर देती हैं। तो इसकी आप बहुत सारी हैंगिंग बास्केट बना सकते हो। नेक्स्ट है लेपर्ड लिली का हैंगिंग बास्केट। तो ये भी बहुत हार्डी प्लांट है। तो इसको तो मैंने फ्रेंड नीचे सबसे फ़र्स्ट फ्लोर की बालकनी में कम से कम छः महीने से रखी हुई हूँ, जहाँ पर धूप बिल्कुल नहीं आती है। तो उसमें भी देखिए बहुत सुंदर और बहुत अच्छी तरीके से ये ग्रो करा है। तो आप इसको लगा लीजिए आप हैंगिंग बास्केट में, और ये बहुत हार्डी प्लांट है, इसकी छोटी छोटी कटिंग रेडी हो जाती है। तो एक चीज़ मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ पर देखिए मेरी जो लीव्स है वो ख़राब हो गई थी बीच वाले हिस्से से, तो वहाँ से ही कुछ रूट्स निकल कर आ रही हैं, ये देखिए। तो मुझे लगता है कि शायद ये लीव से भी ग्रो हो जाएगा। नेक्स्ट है ये रिबन ग्लास का प्लांट। तो इसकी भी हम हैंगिंग बास्केट तैयार कर सकते हैं। इसकी साइड से कोई भी आप ब्रांच निकाल लीजिए, इसकी बास्केट बहुत हार्डी बनती है। मैंने इसको पाइप में भी लगा रखा है, एक पीवीसी पाइप है उसमें लगा दिया तो वो भी चलने लगी है, इसमें कोई होल नहीं है। इसको मैंने हैंगिंग बास्केट में ही लगा रखा है। ये देखिए रिबन ग्रास बहुत हार्डी है ये। नेक्स्ट है ये पर्ल एंड जेड की हैंगिंग बास्केट। तो ये भी बहुत हार्डी है। ये काफ़ी दिन से एक ही हैंगिंग प्लांटर में लगा हुआ है फ्रेंड। इसकी मैं और भी हैंगिंग बास्केट तैयार कर रही हूँ, बहुत सुंदर लगता है ये देखिए ग्रीन एंड वाइट कलर में, और बहुत हार्डी है ये। तो आप इसको इस समय पर लगा सकते हैं मार्च अप्रैल मंथ में। नेक्स्ट है ये पान की बेल। तो इसको भी ट्रेल करते हुए हैंगिंग बास्केट में हम लगा सकते हैं। जब ये ट्रेल करेगी हैंगिंग बास्केट में तो ये बहुत अच्छी ग्रो करती है। आप इसको कूल जगह पे लगाइए जहाँ पर आपकी बालकनी रहती है, जहाँ पर धूप नहीं आती है। इसको धूप बिल्कुल भी नहीं पसंद है। नेक्स्ट है ये फर्न। तो फर्न को भी हम हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। जब ये ट्रेल करेगी या ये साइडों से निकलेगी इसकी ब्रांचेस तो बहुत सुंदर लगती है। डार्क ग्रीन कलर में है फर्न। नेक्स्ट है ये अजवाइन का प्लांट। तो इसकी भी हम हैंगिंग बास्केट रेडी कर सकते हैं। बहुत हार्डी होती है। इसमें आप बिल्कुल कम पानी दीजिए और कई कई दिनों तक आप इसमें पानी भी नहीं देंगे तो बहुत अच्छे से ये ग्रो करता रहेगा। आप इसकी लीव्स की शेप देखिए कितनी अच्छी लगती हैं ये।